दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Aaj ki Baat के साथ मैं Urmilesh. कर्नाटक के फैसले का लंबे समय से इंतजार हो रहा था और ऐसा लगता है कि फैसला हो गया है, लेकिन कांग्रेस पार्टी अभी उसका ऐलान नहीं कर रही है जिस वक्त मैं ये कार्यक्रम पेश कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों, हमारी जो जानकारी है कि सिद्दारमैया ही कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री होंगे। उनके नाम पर व्यापक सहमति बन गई है, बल्कि यूं कहा जाए आम सहमति बन गई है। वो शपथ ग्रहण कब करेंगे, कल करेंगे, परसों करेंगे, इसका फैसला भी आज ही हो जाएगा, ऐसा समझा जा रहा है। सिद्दारमैया क्यों मुख्यमंत्री बन रहे हैं कर्नाटक के, इस पर दोस्तों मैंने तेरह तारीख को ही जब फैसला आ गया था, जनादेश जब उसका ऐलान हो गया था कि कांग्रेस पार्टी मतगणना के बिल्कुल आखिरी दौर में उसका बहुमत बिल्कुल साफ-साफ नजर आने लगा था, उसी वक्त मैंने अपने एक कार्यक्रम में, जो आप लोगों ने सबने देखा होगा उस दिन का, और जिन्होंने नहीं देखा है जरूर जाइए देखिए उस वीडियो को। उस वीडियो में मैंने ये शीर्षक रखा था कि सीएम की रेस में सिद्दारमैया क्यों आगे। न्यूज़ क्लिक का वो वीडियो जरूर देखिए। लेकिन दोस्तों, हम आज रिपीट नहीं करेंगे वो बात। हम आज आपके सामने ये बात रखने जा रहे हैं कि सिद्दारमैया जो रेस में आगे थे वो पिछले तीन दिनों में, यानी तेरह से लेकर के और सत्रह के बीच में, तीन चार दिनों के बीच में क्या-क्या हुआ है और क्यों सिद्दारमैया एक सर्वसम्मत उम्मीदवार के तौर पे उभरे हैं, इसके बावजूद कि D. K. Shivakumar चाहते थे कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए। देर तक उनकी असहमति रही, लेकिन फिर मान मनोबल के बाद सब कुछ सीधा हो गया, ऐसा मुझे कांग्रेस के सूत्रों ने बताया है। तो दोस्तों, सिद्दारमैया दूसरी बार मुख्यमंत्री बनेंगे और कर्नाटक के वह दूसरे व्यक्ति हैं मुख्यमंत्री के तौर पे जिन्होंने अपना पूरा पांच साल का कार्यकाल 2013 से और 2018 तक बिताया, कार्यकाल अपना पूरा किया। तो ये उनका मुख्यमंत्री के तौर पे दूसरा कार्यकाल होगा। बहुत ही दिलचस्प बात यह है दोस्तों कि मैं उस दिन का भी गवाह हूं जिस दिन जेडीएस से, यानी देवगौड़ा की पार्टी से सिद्दारमैया साहब का मोहभंग हो गया, काफी झगड़ा हुआ था, राजनीतिक झगड़ा, और उस राजनीतिक झगड़े को पर विराम तब लगा जब उन्होंने कांग्रेस में ज्वाइन करने का ऐलान किया। और दोस्तों, आपको मैं बताऊं, जिस दिन सिद्दारमैया ने, जुलाई महीना था संभवतः, जहां तक मुझे याद आ रहा है 2006 का, जिस दिन उन्होंने ज्वाइन किया कांग्रेस पार्टी जेडीएस छोड़कर, उस दिन मंच पर एके एंटोनी के साथ मल्लिकार्जुन खड़गे भी मौजूद थे और कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री धर्म सिंह भी मौजूद थे। मल्लिकार्जुन खड़गे जो आज राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं कांग्रेस के, उस समय दोस्तों वो कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष थे। यानी कहा जा सकता है कि जिन लोगों ने सिद्दारमैया को जेडीएस से कांग्रेस में आने की प्रक्रिया में सहयोग किया या जिनके कारण वो आए, उसमें एक नाम खड़गे साहब का भी है। और मल्लिकार्जुन खड़गे आज ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट हैं और सिद्दारमैया मुख्यमंत्री बन रहे हैं। और जहां तक मेरी जानकारी है दोस्तों कि 2013 में मल्लिकार्जुन खड़गे स्वयं भी मुख्यमंत्री पद के दावेदार थे और वो चाहते थे कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए कांग्रेस का, लेकिन कर्नाटक में 2013 में सोनिया गांधी और कांग्रेस आला कमान ने सिद्दारमैया पर अपनी सहमति जताई और मल्लिकार्जुन खड़गे नहीं बन सके। तो जो ये सियासत है बहुत दिलचस्प, बहुत ही दिलचस्प चीज है। यह जितनी निर्मम है उतनी ही रंगीन भी है। कुछ लोगों के लिए बहुत निर्मम दिखती है, कुछ लोगों के लिए बहुत मस्त दिखती है। तो सियासत के ये रंग जो हैं वो अद्भुत हैं। इसके रंग किसके लिए कब अच्छे लगने लगेंगे, कब खराब लगने लगेंगे, बदरंग हो जाएंगे, इसका कोई ठिकाना नहीं। शिव कुमार, हो सकता है कि वो फील करें कि सियासत अच्छी चीज नहीं है आज, लेकिन यकीनन उनका भी समय आएगा और आज भी उनका समय है। वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं और सच पूछिए तो ऑर्गेनाइजर, एक ऑर्गेनाइजर के तौर पे पूरी पार्टी, क्या ऐसे भी लोग जो कांग्रेस के समर्थक नहीं हैं बल्कि कांग्रेस के विरोधी भी कई लोग हैं, वे भी उनकी तारीफ कर रहे हैं कि भाई कमाल के व्यक्ति थे, कमाल के, जिस तरह से उन्होंने लड़ाई लड़ी है, गिरफ्तारी के बावजूद जिस तरह वो नहीं झुके हैं, वो अद्भुत है। तो विपक्षी नेताओं में D. K. Shivakumar का कद जो है वो कर्नाटक की सरहदों को तोड़कर एक तरह से पूरे देश में उनका कद जो है पहचाना जाने लगा है और वो एक बड़े नेता के तौर पे उभरने की पूरी संभावना रखते हैं। इसलिए सियासत का रंग जो है उनके लिए भी बदरंग नहीं है, बल्कि काफ़ी रंगीन है, काफ़ी सुनहरा है और उसका इस्तेमाल उनको करना चाहिए। लेकिन हमने देखा कि उन्होंने थोड़ी नाराज़गी जाहिर की, कई बार ऐसी बातें भी कही जो बहुत शानदार थीं। जैसे उन्होंने कहा, जब पत्रकारों ने पूछा कि क्या आप भी सचिन पायलट की तरह कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस आला कमान के खिलाफ बगावत करेंगे, क्या आप भी विद्रोह का बिगुल बजाएँगे? तो उन्होंने कहा, हरगिज नहीं, कांग्रेस मेरे लिए माँ की तरह है और कोई अपनी माँ को नहीं छोड़ता। फिर सोनिया गांधी के बारे में उन्होंने कहा कि बल्कि वो तो एक बार बेंगलुरु में तो एक बार कुछ उन्होंने बोलते बोलते वो रो गए, रो पड़े और उन्होंने कहा कि मेरे लिए वो तो तिहाड़ जेल ही थी। तो उनके ये, उनका ये वक्तव्य था। लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने यह भी वक्तव्य दे दिया कि एक, एक अकेला आदमी ये जीत दर्ज कराया है कर्नाटक में और 101 के बराबर 135 इस तरह की कुछ बात कही कि एक आदमी चाहे तो 135 बन सकता है, कुछ इस तरह का उनका बयान था। तो इस तरह के भी उन्होंने बहुत ही व्यक्तिवादी किस्म का बयान भी जारी किया, जैसे लगता है कि सिर्फ एक आदमी की ये कहानी है। ये उनको स्वयं पेश करना चाहिए था कि एक सामूहिक एक जीत है, एक सामूहिक प्रयासों का नतीजा है ये जीत, लेकिन वो कहीं ना कहीं उसमें चूके। बहरहाल अब देखना यह है कि सिद्दारमैया कर्नाटक में मुख्यमंत्री के तौर पे दूसरा कार्यकाल इनका कैसा बीतता है। दोस्तों, सिद्दारमैया सबसे पहली बार कांग्रेस पार्टी, जेडीएस या जनता पार्टी के नाम पर या उसके चुनाव चिन्ह पर राजनीति में नहीं आए थे। कम लोग जानते हैं कि वो भारतीय क्रांति दल बीकेडी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव जीते थे। वो, वो प्रभावित थे उत्तर की एक पार्टी और उत्तर के एक नेता चौधरी चरण सिंह से, और बाद के दिनों में फिर वो जनता पार्टी में रहे, जनता दल में रहे, फिर जेडीएस में आए। जे, जेडीएस का मतलब देवराज अर्स, लंबा एक, एक सिलसिला है उनके सफर का। लेकिन वो समाजवादी धारा से, लोक दल, लोकदली धारा से उनका एक गहरा नाता रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। छात्र जीवन में भी वो एक्टिव थे, सोशलिस्ट एक थिंकिंग उनकी थी। वो लॉ ग्रेजुएट भी हैं, बीएससी के बाद उन्होंने लॉ किया है, लॉ की पढ़ाई भी की है और लॉ को पढ़ाया भी है, वकालत भी की है। ऐसा नहीं है कि वो, वो, वो सीधे राजनीति में कूद पड़े थे, ये सब उन्होंने किया है। इसलिए वो चीज़ों को समझते हैं। वो हर तरह के रिफॉर्म्स को लेकर कॉन्स्टिट्यूशन की जो, जो प्राथमिकताएं हैं, जो बाध्यताएं हैं, जो प्रावधान हैं, उनके पेच भी वो समझते हैं। संवैधानिकता का भी उनको ज्ञान है। और कुल मिलाकर समाज की जो <clears throat> समाज की जो एक एक इकाई है, एक एक जो उसका, उसके एक एक जो पहलू हैं, उनको भी बारीकी से समझते हैं, खासकर कर्नाटक के समाज को। अगर कहा जाए तो ये अतिशयोक्ति नहीं होगी कि देवराज अर्स के बाद वो इस तरह की धारा के पहले बड़े नेता हैं जिनके पास एक विजन है और जिनके पास जमीनी स्तर पर काम करने का एक नजरिया भी है और एक जोश भी है। पचहत्तर साल की उम्र में भी वो Rahul Gandhi के साथ भारत जोड़ो यात्रा में दौड़ते हुए नजर आए। तो इस तरह के व्यक्ति हैं सिद्दारमैया। अब सवाल इस बात का है कि कर्नाटक की ये जो सियासी जो जंग थी जिसमें कांग्रेस को बड़ी जीत मिली है और जिसके बाद तमाम विपक्षी नेता, तमाम विपक्षी दल कांग्रेस के साथ गोलबंद होने को तैयार नजर आ रहे हैं। ममता बनर्जी के पिछले बयान को देखा जाए तो ये बात साफ होती है। तो क्या सिद्दारमैया का भी उसमें कोई रोल होगा, क्या उनकी नई सरकार का भी कोई रोल होगा? मुझे लगता है दोस्तों कि ये बात D. K. Shivakumar और सिद्दारमैया के बीच में कितनी एकजुटता रहती है, जो अभी थोड़ी बहुत कटुता दिखाई पड़ी होगी, मैं नहीं जानता कि क्या स्थितियां हैं अभी और क्या होंगी, लेकिन मेरा यह मानना है कि अगर, क्योंकि निश्चित रूप से शिव कुमार, जिस तरह से कुछ पत्रकारों ने सचिन पायलट से उनकी तुलना जल्दबाजी में शुरू कर दी थी, मुझे लगता है कि राजनीतिक तौर पे वो स्टुपिडिटी दिखाने वाले व्यक्ति शिव कुमार नहीं हैं, वो जमीन के नेता हैं, वो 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 पत्रकारिता और पत्रकारों के बल पर नेता नहीं बने हैं। तो इसलिए मेरा मानना है कि शिव कुमार लगातार जिस तरह से सक्रिय रहे हैं, वो कांग्रेस पार्टी के मौजूदा दौर में उनको भी समझ में आता है कि एक राष्ट्रीय विकल्प क्यों जरूरी इस समय है। वो स्वयं सफरर भी हैं, इसके अलावा पूरा पूरा समाज, पूरा देश, पूरे देश की जो हालत है उससे भी वो वाकिफ हैं। तो मेरा मानना है कि सचिन, सॉरी, ये, ये, ये शिव कुमार और सिद्दारमैया की एकजुटता नई सरकार की जिंदगी के लिए केवल जरूरी नहीं होगी, बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर कांग्रेस के विकल्प बनने की या कांग्रेस लेड मोर्चेबंदी के लिए जो जरूरी कामकाज हैं उसके लिए भी वो बहुत महत्वपूर्ण होगी। शिव कुमार एक बड़े ऑर्गेनाइजर हैं, उनकी सेवाएं कांग्रेस पार्टी केंद्रीय स्तर पर भी ले सकती है। वो डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनते हैं या नहीं बनते हैं, वो राजी होते हैं या नहीं राजी होते हैं, लेकिन यकीनन डिप्टी चीफ मिनिस्टर के रूप में Karnataka में कुछ एक नाम अभी भी तैर रहे हैं, कुछ लोगों के नाम लिए जा रहे हैं। उसमें ऐसे भी लोग हैं जो कुछ लिंगायत समूह से हो सकते हैं, कुछ लोग दलित समाज से हो सकते हैं। इस तरह की चर्चा है। मैं नहीं जानता कि कांग्रेस आला कमान ने क्या फैसला किया है और वो क्या घोषित कर देगा, लेकिन समझा जाता है कि ये फैसला भी बहुत जल्दी हो जाएगा। लेकिन दोस्तों एक बात जरूर आज मैं कहना चाहूंगा और वो ये है कि ये ये सिद्दारमैया बहुत फूंक फूंक कर काम करने वाले व्यक्ति हैं। लोग कई बार उनके जो सहयोगी हैं उन पर तानाशाह होने का या बहुत ही निरंकुश ढंग से फैसला करने का आरोप लगा देते हैं, लेकिन दोस्तों उन्होंने जितने फैसले किए कर्नाटक में पाँच साल के अपने मुख्यमंत्रित्व काल में, अगर आप रिकॉर्ड उठाकर देखिए, उसके बाद बीजेपी की सरकार आई और बीजेपी की सरकार जिन प्रदेशों में भी आती है, अगर उसके पहले विपक्षी दल जो भी होते हैं, यानी कांग्रेस हो, सीपीएम हो या कोई भी सरकार हो, उस पर तोहमत लगाना शुरू कर देती है, चाहे एसपी हो, बीएसपी हो, किसी की भी बात करो, तोहमत लगाना शुरू कर देती है, मुख्यमंत्रियों मुख्यमंत्रियों पर आरोप लगाती है कि इन्होंने ऐसा किया, ऐसा किया, कई बार तो जांच बैठा देती है। लेकिन सिद्दारमैया मुख्यमंत्री पांच साल रहे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की कोई सरकार उनके अंदर एक भी बुराई नहीं दिखा सकी, एक भी गड़बड़ी की शिकायत नहीं कर सकी, उन पर कोई आरोप नहीं लगा, वो बेदाग मुख्यमंत्री रहे और आज तक बेदाग हैं। ये एक रिकॉर्ड है जो बताता है कि कर्नाटक में वो अपने ढंग के अनोखे राजनेता हैं जिनके ऊपर कोई आरोप नहीं लगा सका। भारतीय जनता पार्टी जो उनसे बेहद चिढ़ती है, बेहद नफरत करती है, वो भी नहीं आरोप लगा सकी। तो मुझे लगता है कि ये इसीलिए कि वो हर फाइल जो साइन करते हैं, हर जो फैसला करते हैं, उसे देख कर करते हैं। उनके एक फैसले पर काफी बावेला मचा और वो था जाति आधारित जनगणना कराने का फैसला कर्नाटक में, और उन्होंने डंके की चोट पर कराया और उसके जो फाइंडिंग्स हैं, उसके जो डेटा है, उसके आधार पर उन्होंने बहुत सारे फैसले भी किए कराए। तो दोस्तों वो एक सामाजिक रूप से अगर देखा जाए तो इंक्लूसिव इंक्लूसिव पॉलिटिकल थिंकिंग उनकी है, एक समावेशी विकास, समावेशी सोच है उनकी। मुझे लगता है कि कर्नाटक को ही केवल उनकी ज़रूरत नहीं है, बल्कि उनकी सरकार के कामकाज के मॉडल की ज़रूरत पूरे देश को है। और उनके मुख्यमंत्री बनने से जिस तरह तमिलनाडु में एम के स्टालिन, जिस तरह केरल में पिनरई विजयन, ये जो दो मुख्यमंत्री हैं, इन इनके बनने से एक तीन जो मुख्यमंत्री हो जाएंगे एक सोच के, लगभग एक सोच और एक दिशा के, तो उन तीन मुख्यमंत्रियों की यूनिटी जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होगी। और, और, और ये एक नेशनल लेवल पर विपक्ष की मोर्चेबंदी का आधार भी बन सकती है। और दोस्तों ये एक बात ज़रूर है कि हो सकता है कि कांग्रेस पार्टी शिव कुमार को संतुष्ट या खुश करने के लिए आ, पावर शेयरिंग का भी एक फार्मूला पेश करे, जिसकी चर्चा है पार्टी के अंदर, और वो ये कि चीफ मिनिस्टर के रूप में सिद्दारमैया साहब ढाई साल रहें और उसके बाद ढाई साल शिव कुमार को मिलेगा। ये फार्मूला भी मैं समझता हूं कि बिल्कुल उपयुक्त है, खासकर कर्नाटका में। छत्तीसगढ़ के लिए ये उपयुक्त नहीं था और यही कारण है कि वहां अमल में नहीं लाया जा सका, क्योंकि भूपेश बघेल जो मुख्यमंत्री पहली बार बने, यानी अगर ढाई साल ढाई साल का फार्मूला छत्तीसगढ़ का अगर कोई था जिसकी काफ़ी चर्चा हुई और कांग्रेस ने उसको कॉन्ट्रडिक्ट नहीं किया, तो भूपेश बघेल एक ऐसे मुख्यमंत्री के रूप में सामने आए जिनकी उम्र अपेक्षाकृत कम है। तो वो उन्होंने ढाई साल का कार्यकाल पूरा किया और टीएस सिंहदेव सिंहदेव वो शोर करने लगे कि अब मेरी बारी है। लेकिन भूपेश बघेल जनता के बीच में इतना उनका जलवा बन चुका था कि टीएस सिंहदेव को छत्तीसगढ़ में लोग एक्सेप्ट करने को कांग्रेस में भी तैयार नहीं थे और समाज में भी एक जो एक जो प्रभाव बढ़ गया था कांग्रेस को का नेतृत्व करने के कारण भूपेश बघेल का, उसमें भूपेश बघेल को हटाने के बारे में कांग्रेस भी नहीं सोच सकी। लेकिन कर्नाटक में वो बात नहीं होगी। क्यों? क्योंकि 75 साल के हैं सिद्दारमैया, ढाई साल में वो 78 साल के हो जाएँगे और ऐसी स्थिति में उनको अपने पद से हटने का न कोई अफसोस होगा और न कोई दिक्कत होगी। शिव कुमार इकसठ साल के हैं, वो उस वक्त तक करीब चौसठ साल, तिरसठ साल, साढ़े तिरसठ साल के हो जाएँगे। तो ऐसे में उनका मुख्यमंत्रित्व अगर मिलता है तो अच्छी बात होगी, क्योंकि वो ज्यादा जोश के साथ 2023 के बाद पांच साल बाद जो चुनाव होगा, यानी 2028 के चुनाव में वो अपनी पार्टी की कप्तानी कर सकेंगे कर्नाटक में। और ये जो फार्मूला है होगा वो क्लिक करेगा, सक्सेसफुल भी हो सकता है। इसलिए ऐसा कोई फार्मूला आता है तो वो गैर वाजिब नहीं कहलाएगा। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।